दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, current affairs के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक स्पेशल टॉपिक गणतंत्र दिवस, भारत रत्न, शौर्य चक्र, अशोक चक्र से related most important current affairs question लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए आप इस वीडियो की स्किप न करें, लास्ट तक देखें। और उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड ऐसी वीडियोज़ मिलती रहे। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। इस वीडियो में आप हमारे साथ प्रैक्टिस टेस्ट की तरह इसको सॉल्व कर सकते हैं और लास्ट में अपना आंसर जरूर सबमिट करें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, ये आप सबको पता है, प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस मनाया जाता है 26 जनवरी को, ठीक है। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, 26 जनवरी 2019 को भारत ने अपना कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया है? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, 26 जनवरी 2019 को भारत ने अपना 70वां गणतंत्र दिवस मनाया है, ठीक है। और ये आप याद रखिएगा, 70वां गणतंत्र दिवस इस बार मनाया गया है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा किसके द्वारा फहराया जाता है? तो आपके पास दोस्तों 5 सेकंड का समय है, यदि आप बता सकते हैं, आपको आंसर पता है तो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा। देखिए दोस्तों, इस अवसर पर राष्ट्रपति को 21 तोपों की सलामी दी जाती है। और वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद जी हैं। और जबकि बात करें स्वतंत्रता दिवस की, तो प्रतिवर्ष स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त के अवसर पर मनाया जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा किसके द्वारा फहराया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस के अवसर पर अमर जवान ज्योति पर पुष्प चक्र कौन चढ़ाता है? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप बता सकते हैं। तो पुष्प चक्र चढ़ाता है दोस्तों भारत का प्रधानमंत्री, ठीक है, ऑप्शन ए। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2019 पर मुख्य अतिथि के रूप में कौन थे? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2019 में जो गणतंत्र दिवस हुआ है उसमें मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट के रूप में कौन थे? तो ये थे दोस्तों रामफोसा, जो वर्तमान में साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं, ठीक है, सिरिल रामाफोसा। वे गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाले नेल्सन मंडेला के बाद दक्षिण अफ्रीका के दूसरे राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, गणतंत्र दिवस 2019 पर मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट कौन थे? साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। और दूसरे राष्ट्रपति इससे पहले नेल्सन मंडेला शामिल हो चुके हैं 1955 में, सॉरी 1995 में, ठीक है, 1995 में शामिल हो चुके हैं। ये दूसरे राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
गणतंत्र दिवस के अवसर पर होने वाली परेड कहाँ से शुरू होती है? तो ये शुरू होती है दोस्तों, इसका आंसर आपको पता है तो आप बताइए, रायसीना हिल से, ठीक है। रायसीना हिल से यह परेड राजपथ और इंडिया गेट से होते हुए लाल किले पर समाप्त होती है, ठीक है। तो गणतंत्र दिवस के अवसर पर होने वाली परेड कहाँ शुरू होती है? रायसीना हिल से। अगला क्वेश्चन है हमारा, गणतंत्र दिवस 2019 समारोह में कितनी झांकियों को शामिल किया जाएगा? तो किया जाएगा, किया गया दोस्तों 22 झांकियों को शामिल, ठीक है, 22 झांकियों को शामिल किया गया था गणतंत्र दिवस में। गणतंत्र दिवस 2019 के अवसर पर कौन सा मंत्रालय तीन वर्ष बाद अपनी झांकी प्रस्तुत करेगा? तो ये करेगा दोस्तों रेल मंत्रालय किया है, ठीक है। गणतंत्र दिवस में रेल मंत्रालय तीन वर्ष बाद अपनी झांकी प्रस्तुत किया है और उसकी थीम क्या थी? मोहन से महात्मा, ठीक है। इस Railway झांकी की थीम क्या थी? मोहन से महात्मा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर भारत रत्न पुरस्कार किसे देने की घोषणा की गई है? तो ये आपको बता दें कि प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख, इन तीनों लोगों को भारत रत्न पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी और संगीतकार असम के प्रसिद्ध संगीतकार भूपेन हजारिका जी और भारतीय जनता पार्टी के संस्थापकों में से एक नानाजी देशमुख, ठीक है, ठीक है, प्रसिद्ध समाज सेवी भारतीय जनसंघ के प्रचारक थे नानाजी देशमुख। इन तीनों लोगों को भारत रत्न पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की जा चुकी है, तो आप याद रखिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही भारत रत्न की, तो आप सब भारत रत्न से रिलेटेड क्वेश्चन बता देते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकते हैं। आपको बता दें, कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा तथा खेल में उत्कृष्ट योगदान के साथ जन सेवा के लिए देश का सर्वोच्च सम्मान है। इसकी स्थापना कब हुई थी भारत रत्न की? 1954 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा। और राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। आपको बता दें कि अलंकरण कांस्य निर्मित पीपल के पत्ते का आकार का होता है। इस अलंकरण के मुख्य भाग पर प्लेटिनम से बने सूर्य की आकृति अंकित होती है, जिसके नीचे भारत रत्न शब्द लिखे होते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि जनता पार्टी द्वारा इस पुरस्कार को 1977 में बंद कर दिया गया था, ठीक है, 1977 में बंद कर दिया गया था, किंतु 1980 में कांग्रेस सरकार ने इसे फिर से दोबारा शुरू किया था और ये 1980 में दोबारा शुरू हुआ। इसमें सर्वप्रथम पहली बार मदर टेरेसा को दिया गया था। देखिए दोस्तों, एक फैक्ट याद रखिएगा, मरणोपरांत सर्वप्रथम लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, और इसके पिछले भाग में दोस्तों, इस भारत रत्न के पिछले भाग में क्या लिखा रहता है? सत्यमेव जयते लिखा होता है। तो अभी लेटेस्ट याद रखिएगा आप, प्रणब मुखर्जी जी भारत के पूर्व राष्ट्रपति, भूपेन हजारिका प्रसिद्ध संगीतकार, नानाजी देशमुख जी को यह पुरस्कार दिया जाएगा।
गणतंत्र दिवस 2019 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है? तो ये किया गया दोस्तों 112 लोगों को, ठीक है, 112। देखिए दोस्तों, पद्म पुरस्कारों में सबसे बड़ा पुरस्कार पद्म विभूषण है, इसके बाद पद्म भूषण और फिर पद्मश्री आता है, ठीक है। इस बार दोस्तों आपको बता दें चार लोगों को पद्म विभूषण और चौदह लोगों को पद्म भूषण और नाइन्टी फोर चौरानवे लोगों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। तो आप याद रखिएगा टोटल यानी हो गए 112। और आपको बता दें पद्म विभूषण पाने वाले चार लोग कौन कौन से हैं? तीजन बाई जो कि कला क्षेत्र में, इस्माइल उमर गुले और अनिल कुमार मणि भाई नाइक व्यापार उद्योग ढांचा में, बलवंत मोरेश्वर कला के क्षेत्र में, ठीक है। चार लोगों को पद्म विभूषण दिया जाएगा, तो आप याद रखेंगे, ठीक है। गणतंत्र दिवस 2019 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार देने की घोषणा की? एक सौ बारह। और इसमें पद्म विभूषण चौदह लो, चार लोगों को, चौदह लोगों को पद्म भूषण और नाइन्टी फोर लोगों को पद्मश्री, यानी टोटल एक सौ बारह। तो आप याद रखेंगे। गणतंत्र दिवस 2019 के अवसर पर अशोक चक्र से किसे सम्मानित किया गया? तो किया गया दोस्तों लांस नायक नजीर वानी को मरणोपरांत दिया गया ये, ठीक है, ऑप्शन ए। अशोक चक्र से सम्मानित किया गया लांस नायक नजीर वानी को। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2019 के अवसर पर कीर्ति चक्र किसको दिया जाएगा? कीर्ति चक्र किसको दिया जाएगा याद रखेंगे आप, मेजर तुषार गौबा और सोबर विजय कुमार को, ठीक है, मरणोपरांत दिया गया ये, ठीक है। गणतंत्र दिवस 2019 के अवसर पर शौर्य चक्र कितने जवानों को दिया गया? तो दिया गया दोस्तों नौ जवानों को, ठीक है, नौ, टोटल नौ नौ जवानों को दिया गया है, ठीक है। शांति काल में दिया जाने वाला सर्वोच्च सैन्य वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो शांति काल में दिए जाने वाला सर्वोच्च सैन्य वीरता पुरस्कार दोस्तों अशोक चक्र, ठीक है, ऑप्शन ए अशोक चक्र। भारत का सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र है, लेकिन ये युद्ध के समय वीरता का प्रदर्शन करने के लिए जाता है, ठीक है। और अंतिम बार परमवीर चक्र कैप्टन विक्रम बत्रा को कारगिल युद्ध के दौरान मरणोपरांत दिया गया था, तो आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, गणतंत्र दिवस समारोह का समापन किस प्रस्तुति द्वारा होता है? तो यह तो दोस्तों बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी द्वारा, ठीक है, बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी ये क्या होता है ये तो आपको बता दें कि इस सेरेमनी में दोस्तों तीनों सेनाओं, पुलिस व पैरामिलिट्री फोर्स की बैंड टीम हिस्सा लेती है और यह गणतंत्र समारोह की अंतिम परंपरा है जो 1950 से चली आ रही है। आपको बता दें कि यह सेरेमनी 29 जनवरी को आयोजित की जाती है, जिससे राष्ट्रपति अपने काफिले के साथ विजय चौक पहुंचते हैं, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों दरअसल बीटिंग रिट्रीट जो है ये सेना की कैंप वापसी का प्रतीक है जो बहुत लंबे समय से चली आ रही है। और जब सेनाएं सूर्यास्त होने के बाद हथियार रखकर कैंप में वापस लौट जाती थी तब हौसला बढ़ाने के लिए एक संगीत कार्यक्रम का आयोजन होता था जिसे बीटिंग रिट्रीट कहा जाता था, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। गणतंत्र दिवस समारोह का समापन किस प्रस्तुति द्वारा होता है? बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी द्वारा।
26 जनवरी 1950 को मनाया गया पहले गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये थे दोस्तों इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो। ठीक है, कौन थे? पहली बार जब गणतंत्र दिवस मनाया गया तब मुख्य अतिथि कौन थे? इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो। और अभी 2019 में कौन थे गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि? साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। गणतंत्र दिवस में के अवसर पर पहली बार राजपथ परेड का आयोजन कब किया गया था? तो किया गया था दोस्तों 1955 में। ठीक है, ऑप्शन सी। उस वक्त दोस्तों राजपथ को किंग्सवे के नाम से जाना जाता था, राजपथ को किंग्सवे के नाम से जाना जाता था। और 1955 में आयोजित गणतंत्र दिवस की पहली परेड में मुख्य अतिथि पाकिस्तान के गवर्नर, पाकिस्तान के जो गवर्नर जनरल थे गुलाम मोहम्मद थे। ठीक है, तो आप याद रखेंगे। गणतंत्र दिवस के इतिहास में पहली बार 10 देशों के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि के रूप में कब शामिल हुए थे? 26 जनवरी 2018 को शामिल हुए थे। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। ये आसियान देशों के 10 राष्ट्र प्रमुख भारत के गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे लास्ट ईयर। ठीक है, 26 जनवरी 2018 को। और इस बार कौन थे मुख्य अतिथि? मैं आपको बताया, साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। ठीक है, तो ये थे दोस्तों most important questions. I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।